अलो एप्रीवन वेल्कम बैक पर यूटूब चैनल मेडिकल नर्सेसर्व आज की क्लास है हमारी पूरे वलंडेड एमसीक्यू उसकी जो की आपकी वलंड हाफ हावर तक चल सकती है आज की क्लास में सबसे ज़्यादा कॉश्टन वेट्रमेंटल आप नर्सेंग कम्निटी और विडियाट्रिक के सौल करने वाले तो टोटल यहाँ पर जो सो एमसीक्यू रहेंगे इसमें आपको ट्वेंटी से ज़्यादा कॉश्टन इमेज बेस्ट रहेंगे जो आपके नर्सेट एक्जाम में आते ही आते हैं इमेज बेस्ट कॉश्टन और जिनका भी MP5 के लिए पे करें जिससे आपकी कभी भी कोई भी क्लास में ना हो पाएं यहाँ पर अभी रिसेंट में बात करें कुछ और अलग अलग जगह वैकेंसी कहां आ रही है तो वेस्ट वेंगॉल में वैकेंसी निकाली गई है अंटमार निकोबार में पर्मनेंट नर्सिंग ऑफिसर की पोश है तो यहाँ पर आपके सभी जगह के कोई ना कोई एक्जाम चली रहे है नर्सिंग के तो आप अपनी तैयारी भी अच्छे से रखिए इस्पेसली जो भी लोग नौर सेट और एमपी ग्रॉफ पाइप का पेपर देते हैं उस सभी के लिए पीडियाफ अवेलेवल है तो आप मुझे डारेक्ट वाट्साप पे कॉंटेक्ट करके उन पीडियाफ को पर्चेस कर सकते हैं प्राइस बिल्कुल मिनीमल रखा गया है कि आप हरे केंडिट उसको परचेस कर सकता है first question यहाँ पर आपको image based question है identify the type of hearing aid device on in the image यहाँ पर एक image दिख रही है आपको यह hearing aid device है तो एक कौनसी hearing aid device है in the ear hearing aid, body born hearing aid, behind the ear hearing aid या integrated hearing aid कान में लगाने की machine जिसको आप कहते हैं कान में लगाने की machine यह उन लोगों को दी जाती इसको कम सुनाई देता है यह आपके ना के बरावर सुनाई देता है तो यह machine आपकी थोड़ी help करेंगे कि आपको आवाज है जो proper जाए तो यहाँ दिख रही है आपकी body born hearing aid कौनसी body born hearing aid यह मैली अभी उतनी यूज नहीं की जाती है next image में देखिए दिया गया है in the hearing aid यहाँ पर कुछ इसको यूज किया जाता है जिनको सुनने में problem होती है तो यह क्या है behind the ear इसका जो mostly हिस्सा है कुछ हिस्सा अंदर रहेगा कुछ बाहर रहेगा तो इसको हम कहेंगे behind the hearing aid फिरे देखिए I hearing aid अब यहाँ पर चस्मा पहनेंगे आप लेकिन चस्मे के यहां पर देखिए आपको दो पॉइंट दिख रहा है तो एक तो जन्रली आपकी आख के ऊपर रहेगा दूसरी कान के ऊपर रहते हैं दोनों इससे लेकिन आपकर एक चोटा इन नर्व में से कॉश्चन बहुत एक्जाम में आते हैं कि कौनसी नर्व कार्पल टर्नल चिंड्रोम में डिस्रफ रहेगी या पर प्रॉब्लम होगी फिर यहां पर आता है मुश्चन नर्व लेबरर नर्व कौनसी नर्व सबसे बढ़ी है तो इस अभी चीज़ें इस कियों कहा गया है जब भी आप कुछ भी जो भी इस्ट्रूमेंट बगएरा बजाएंगे तो इसको इसको कंट्रोल करने का काम करेगी लेकिन इस नर्व में कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो जो भी मुश्चन होंगे वो क्या करेंगे प्रॉपर तरीके से जो भी किसको अलनाफ नर्व को सियाटिक नर्व यहां पर देखिए थिकेस्ट नर्व आप दा बॉड़ी सबसे थिक मतलब सबसे इंटरनल ही है जो नर्व हो है सियाटिक नर्व जब आप हिप में इंट्रमस्कुलर इंजेक्शन लगाते हैं नर्व डेमेज होने का रिस्क रहता ह वह कौन सी होती है वह होती है सियाटिक नर्व फिर लेवरर्स नर्व किसको कहा जाता है मीडियन नर्व को क्योंकि यहां पर एक फोर आम के यहां पर रहेगी और जो भी लोग जादा है भी वगेरा काम करते हैं तो इसलिए इस नर्व को क्या कहा जाता है मीडियन नर्व को लेवर नर्व तो यहां पर आई हो पापको नर्व को लेके तीन-चार कॉश्चन क्लियर हो गए हो कारपल टनल सिंड्रोम मैंली किसको होता है लोग लुग लॉंग टाम तक कंप्यूटर पर बैटके काम करते हैं अलना नर्व कहला है कि मिजीशियन नर्व थिकेस्ट नर्व पूछे तो सियार्टिक लेवर नर्व पूछे तो मीडियर नर्व नेक्स्ट कॉश्चन है आपका कीगल एक्सराइज इस डेन टू कीगल एक्सराइज क्यों की जाती है प्रोमोट दाप, फ्लूड इंटेक, स्ट्रेंथनिंग, ब्लेडर मसल टॉन, प्रेवेंट फॉम यूरीन इंफेक्शन, असिस्ट इन टॉयलेटिंग तो यहां पर जो कीगल एक्सराइज की जाती है ब्लेडर मसल्स की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए किसके लिए ब्लेडर मसल्स को, इस्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए क्यों और यह प्रेग्नेंसी में क्यों करने के लिए किया जाता है ताकि जो आपकी पैल्विक फ्लूर मसल्स है, मजबूत बनेंगी तभी जब आपकी लेवर पैन होंगे डिलेवरी के टाइम पर तो आपको क्या रह एक तरीके से सपोर्टेव रहे तो यहां पर कीगल एक्सरसाइज पैल्विक फ्लूर मसल्स को मजबूत बनाने के लिए की जाती हैं, तो इस्ट्रेंथनिंग प्रोवाइट तरेंगी ब्लेडर मसल्स को ताकि यूरिन पास आउट ना हो सके, इनकंटिनेंस की सिच्वेशन ना हो सके, यहां पर आपका अंसर क्या हो, इस्ट्रेंथनिंग गा ब्लेडर मसल्स, नेक्स्ट है, अधिकल जैनिकुलेट बॉडिज फॉर्म अ पार्ट ओफ, तो मेडिकल जैनिकुलेट बॉडिज किस पाइट को बनाएंगी, लिम्बिक सिस्टम, मोटार सिस्टम, औरिट पूंचते हैं लेकिन पूंचते हैं तो ऑडिट्री सिस्टम इसमें और टेस्टम में लेकिन एकड़ी मतलब सुनाई देने वाला पार्ट आपका जो कानbakा पार्ट है वहां मेंडिरल बंच जो मेंडिटरी प्लिट्री भर् में देखें कि जो मेंडिस अनीकुलेट रिंध में चर्णी का पिछ मारे uses उनीक गडिशित यौपर सब्सक्राइब करें धाया बच्चे में फिजियोलोजीकल जॉइंडिस के सभी कौज में किसी एक को छोड़कर इट फैट स्वाइज सेवन्थ डे ओफ लाइफ इट पीक्स में थाइट डे ओफ लाइफ इट अपीर्स बिपोर अटैनिंग 24 आवर अफ इज तो बच्चों में जॉइंड इस दो तरीके क का होता है एक होता है फिजियोलोजीकल है ज़ंडरली तब होता है कि बच्चों की जो और बिस ह्जय का डिस्ट्रक्शन पर ब्लाइक के वार ने कि आपका अगई व्य में उतना प्र ऍक रहना तरीके से टोग नहीं है पूरा बना हुआ with और नहीं है ऐसकि एसमें some जो कोमली देखने को मिलता है दूसरा होता है pathological condition pathological conditions में joint यदि बच्चे में delivery होने से लेके within 24 hour के यह बाडी दिख जाए within 24 24-24 गंटों के अंदर दिख जाता है तो आपका पैथलोजिकल जॉइंड इस मतलब कुछ इंटरनल प्रॉब्लम से बच्चे में आपके आरवीसी डिस्ट्रक्शन के कारण नहीं हो रहा है यह आपका आरवीसी डिस्ट्रक्शन के कारण नहीं हो रहा है तो कि अपने आप ठीक होने लगेगा लेकिन फिजियोलोजिकल जॉइंड इस की खासियते होती है कि जब बच्चा 24 गंटे का हो जाएगा उसके बाद ही दिखाई देगा और यहां पर बच्चे को इवन उतना ट्रीट्मेंट की जरूद भी नहीं पढ़ती की फोटो थेरपी से इसको ट्रीट किय जाए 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 जादा हो जाता है तब बच्चे को फोटो थेरपी की जरूद पढ़ेगी लेकिन यदि जो पैथलोजिकल जॉइंड से पैदा होते ही 24 गंटे के अंदर देखे जाएगा इसमें ब्लूरूबिल लेविल पांच एमजी पर डियल से भी जादा जाएगा सी केर की ज़रूरत पढ़ने वाली है तो यहां पर यदि कहा क्या है कि फिजियोलोजिकल जॉइंड इसके सभी फीचर हैं किसी एक को छोड़कर तो बहोगा कि यह 24 गंटे के अंदर नहीं होता है 24 गंटे के अंदर होने वाला कहलाएगा पैथलोजिकल जॉइंड जॉइंड जॉइंड इस में यदि कर्निक टेर स्कूनिट कोंचते हैं आप से कर्निक टेरस पूछते हैं तो मतलब ब्लूरू नेवल है जो ब्रेंट अधा को सब्सक्राइब है नेखला आया सब्सक्राइब लेकिन जॉइंड ब्लूरुबिन बढ़ना जोंड इस एडिस नेगा फिर तो यहाँ पर एक nurse practitioner है जो कुछ procedure दिखा रही है inhaler को लेके तो यह कौन सा procedure है demonstration, panel session, discussion या फिल lecture तो यहाँ पर इस नर्स एक procedure दिखा रही है inhaler के साथ में यह कहलाएगा demonstration क्योंकि सीधा करके दिखा रही है inhaler हो गया injection insulin injection लगाना हो गया सीधा आपको करके दिखाना है demonstration करके दिखाना है क्लियर है demonstration करके दिखाना है आपको direct करके दिखाएं कि इस तरीके से आपको इन्दा इमेज you can see a nosebleed patient all measures should be performed for stop bleeding except यहाँ पर एपिस टैक्सेस डिसॉट्स चैनल उस पर मैंने एक पड़ाया भी हुआ है दो या तीन मिनिट की क्लास में बताया है तो एपिस टैक्सेस और नोस cover over the nose keeping the patient in sitting position with the neck flexed तो यहाँ पर बच्चे को जब भी nosebleed या बड़े को होती है तो neck flex करना है sitting position में बिठाना है nose को pinch करके रखना है मुझसे सास लेने के लिए कहना है ऐसा नहीं कि नाक दवादी तो मुझसे भी सास ना लो मुझसे सास लेने के लिए कहना है और यहाँ पर आप चाहे तो eyes है जो cover कर सकते है bleeding stop नहीं होती है तो cotton भी use कर सकते है लेकिन sneezing करने के लिए न नहीं कहना है अब अब जो नोजग लीडिंग होती है दो तरी में होती हैं होती है एंटीरियर दूसरी होती है Posterior ट्रेंटीर नोसब्लीड है जो जनरली यहां पर इसके pieces पूछे जाते हैं वो a class Vex Plexus क्या है Castle Vex Plexus और जो posterior है जनरली बोड्रा फ्लेक्सस के आरा से होगि और posterior जो नोस ब्लीडिंग होती है वो back side से होती है जब तो यहां पर special treatment की ज़रोत पड़ेगी क्योंकि यह common नहीं है anterior nose bleeding है जनरली आपके nostrils के यहां से होगी जनरली हो जाती है कभी-कभी foreign material कुछ भी चला गया है या फिर आपके nails बड़े हैं आपने नाग में बार बार finger की तो हो सकती है लेकिन जो posterior nose bleeding होगी posterior apistaxis होगा Woodrow plexus इसका common origin होगा क्या है Woodrow plexus एक्जाम में आते हैं posterior apistaxis के लिए plexus तो वह बुड़ा और anterior के लिए पूँच है तो वह है Classified plexus यहां पर जो posterior nose bleed होती है इसमें आपको person को hospitalized करके है जो even treatment करने की ज़रूर पड़ती है Common तो जनरली 80% case में anterior apistaxis ही देखने को मिलेगा Next is identify this tube sore is below होते हैं पर एक tube देख रही है क्या है F-ranka tube IV-7 trials tube after sangsten tube तो यह कहलाएगी यहां पर sangsten tube जनरली यह क्यांसी tube है sangsten tube इस तरीके से यूज़ की जाएगी जब जो bleeding होती है इस टमक में bleeding होती है तो इस bleeding को stop करने के लिए रोकने के लिए या फिर slow bleeding करने के लिए sangsten black more asb tube है जो यूज़ की जाएगी जनरली यह जू bleeding होती है जब इस टमक या फिर isopagus में bleeding होती है तो गेस्ट्रेक अलसर है पर इसोफेगल वेरिसेस के कारण हो सकती है blood flow का obstruction होगा breeding होने के chances रहेंगे इस case में इस breeding को stop करने के लिए 생stern tube है जो use की जाती है इसमें तीन port होते हैं इसोफेगल port दूसरा होता है गेस्ट्रेक balloon port तीसरा होता है गेस्ट्रेक expiration port तो यहाँ पर जो balloon port है, inflate है, यह है, जो deflate है, इसको isophagus और जिस्टरवक में बेज के क्या किया जाता है, inflate किया जाएगा, एक है gastric balloon, जो दूसरा है, isophagal balloon. Next is, how should a nurse administer an iron injection to an adult, तो एक adult में iron injection कैसे administer किया जाएगा, interdermal in the forearm, subcutaneous in the arm, jet track intramuscular in the gluteal, फिर IM in deltoid muscle, तो जो iron injection किसी adult person में administer किया जाएगा, jet track intramuscular injection से, किसे jet track intramuscular injection वो भी gluteal reason में, adult की बात की जा रही है, jet track method क्यों अपनाई जाएगी, क्योंकि जो iron medication है, ये tissue को irritate ना कर पाए, फैल ना पाए, lock कर दे medication को, इसी लिए jet track method है, जो अपनाई जाएगी, कहां पर लगाएगे हम injection, gluteal muscles में. प्रोचन है यहां पर, best method of installation, eardrop in infant is to pull ear, तो best method कौन सी यह eardrop install करने के लिए बच्चों में, option है यहाँ पर downward and backward downward upward upward backward यहाँ पर best method है ear drop install करने की बच्चों में infant में downward and backward क्या है downward and backward best method है किसमें infant में लेकिन 3 साल से ज़्यादा वाले यहाँ तो infancy period एक साल ते consider किया जाता है लेकिन 3 साल से ज़्यादा का पूछते हैं तब होगा कैसे upward and backward क्या है upward and backward पहले downward and backward यहाँ पर एक image दी हुई है आपको यहाँ पर बताना है look at the picture and identify तो यहाँ पर एक कौन सी picture है photo therapy machine है radiant warmer है heater है कि x-ray है यह है आपका radiant warmer जब बच्चा पैदा होता है तो hypo thermia से बचाने के लिए बच्चे को इस warmer में रखा जाता है इसको क्या कहा जाता है radiant warmer रेवर रूम में ही प्रिजेंट रहेगा photo therapy यूज की जाती है jointus वाले बच्चे को पीलिया वाले बच्चे को treat करने के लिए लूबिन बड़ा हुआ है इसको उसकी बॉड़ी से बाहर निकालने के लिए photo therapy जो यूज की जाती है अगला क्वेश्चन है which sign is seen in this image यहां पर एक image दिख रही है पर कांड के यहां पर एक पर सनंगली किये हुए हूँ पूरा मुं बना के रखा है तो यह कौन सा sign है hormones, प्रूजिंस्की, चौबर स्टेक या पर ट्रावजी sign तो यह कौन सा sign है यहां पर दिखाई दे रहा है तो यहां पर यह जो sign दिख रहा है होमन साइन तो डीवेल थ्रामोसिस के मरीज में देखने को मिलेगा काफ मसल स्पेन होगा तो वो होमन साइन है डीवीटी में देखने को मिलेगा रुजिन्स की साइन देखने को मिलता है मैनेंजाइटिस की परसन में करनिंग सो रुजिन्स की साइन नचल रिजिडिटी फिर यहां पर आता है चौवस्टिक और ट्राउजी साइन दोनों साइन देखने को मिलते हैं टिटेनी में जब आपकी बोड़ी में कैलसियम की कमी बहुत जादा हो जाती है तब होगा टिटेनी और टिटेनी के साइन दोनों चौवस्टिक और ट्राउज कारण टेटेनी होगा कैसे हाइपो केलसीमिया के कारण और इस साइन किसका है टेटेनी का तो यहाँ पर फेसियल नर्म एबनॉर्मल रियक्षन देखने को मिलेगा जैसे कि आपको पूछते हैं जो वोस्टिक साइन में कौन सी मसल है जो अफेक्ट होगी तो जो जा मसल है कौन सी मेज़ेटर मसल में है जो हाइपर एक्साइटिबिटी देखने को मिलेगी हाइपो केलसीनिया में ट्राउजी साइन हों गया तो ट्राउजी साइन में क्या है आप जब जब आप बीपी चेक करते हैं कॉर्पो पैडल स्पाज्म वाइंफलेशन और इस फिग्मो मैन क्रपो पैडल स्पाज्म देखने को मिलेगा है अपने स्टोलिक बीपी चेक किया सप्रेगमो मैनोमीटर से आप ब्लड प्रेशर चेक करते हैं आप तीन मिनिट सबस्क्राइध तक तीन मिनिट से जादा तो आपका जो कॉर्पो पैडल स्पाज्म आप पर एदी की फिंगर होगा इंटर फेरेंजियल जॉइंट एक्स्टेंशन होगा रिस्ट में फ्लेक्शन देखने को मिलेगा सीधी सीवार ट्राउजी साइन में आपका हांत अफेक्ट होगा आपका हांत अफेक्ट हो रहा है क्यों जब आप बीपी बगेर चेक करते हैं तब उस ताइम पे और जो लाइनर वारोइंग यह जो दिख रही है आपको लाइनर वारोइंग है और माइट फिंगर बेप्स तो यहाँ पर फिंगर बेप्स मतलब इन दो उंगलियों के बीच में हैं एल्बो में एंकल में पैनिस के यहाँ पर तो एक कौनसी कंडिशन है तो टेनी इसके वीज कियों फैटीगो सोडीया से त्ीनों सकिंग प्रोपलम है और इसको पूंसर होगा इच मैट एधी पूछ से है इच माइट लाइनर लइनर वारोइंग तो डोनों देखने को मिलेंगी सक्वीज में किस में सक्वीज में इच माइट के कारणे प्रोबबलम ہو से इसकीन इंफि तोड़ कर टेरेटो मतलब टेराटरा मतलब 4 होता है तो टेरेटिलोजी ओफ फेलेट में ओवर राइडिंग ओप आवटा पल्मोनेरिक स्टेनोसिस पेटर अट्रियोसेज वेंट्रिकुलार सेप्टल डिफेक्ट तो कौन सा है जो इनक्लूड नहीं होगा वह पीडी ए क्या ह पी डी ए पेटेंट डेक्टर साट्रियोसे से देखिया आपर जो टेरेटिलोजी ओफ फेलेट होता है इसमें ओवर राइडिंग ओप आवटा वेंट्रिकुलार सेप्टल डिफेक्ट पल्मोनेरी स्टेनोसिस औराइट वेंट्रिकुलार हाइपर्ट्रॉफी रहेगी क्लि साइनोट्रिक में जो प्रॉबलम होगी वह थी लेट ल charter ऑन्सेंक िसे लेटव एट सब्सेंट मेंगेड़ बेस्ट अंध्रॉप्सिप एपस्टीन एनवली होगा तो एपस्टीन एनवली भी साइनोटिक कंजनाइटल हार्ट डेफेक्ट है तो यहां पर आपको एक लासिफेकेसन है बेसेक ऐली एक ही उसमें बताया गया है कि और आपको एक और एक्जाम में आता है टेरेटिलोजी और फार्ट में बच्चे के हार्ट का सेप कैसा दिखाई देता है बूट सेप में तो बूट होते हैं उस सेप में दिखाई देगा next is in the stage of growth and development the infancy extends from तो growth or development में infancy period को कब तक extend किया जाता है birth to 4 weeks, birth to 1 year, 4 weeks to 1 year after 1 to 3 year तो growth or development period में infancy period रहता है चार हपते से लेके 1 साल तक कितना? चार हपते से लेके 4 weeks to 1 year तक 1 to 3 year तक होगा toddler, 4 weeks to 1 year तक होगा क्या? infancy, birth to 1 year तक new natal, birth to 4 weeks तक क्या है? birth से लेके 4 weeks तक कहला गए हाँ पर new natal period तो यहाँ पर रहे देखिए अब और अच्छे से बताएगा कि यदि बच्चत जन में से 0 to 28 days तक तक new born और new nat, 1 महीने से 1 साल तक का तो infant 1 year to 3 year है तो toddler, 3 to 6 year pre-schooler, 6 to 12 year schooler, 12 to 18 adolescent age group तक कंसीडर किया जाएगा but according to WHO के यदि adolescent age group पूछे तो आप 12 से अठा रहा ना कहें तो आपको 10 से 19 साल की age group को क्या कहना है WHO के according adolescent period next is the trend of development that follows head to foot it is called head to foot मतलब उपरी पार्ट से नीचे की तरफ हो रहा है development ते कहलाएगा आपका की तरफ next is what is the normal pulse, normal range of pulse rate of a child of 1 to 2 year एक से 2 साल तक की age में जो pulse rate है बच्चे की कितनी होगी 60 to 100 per minute 76 to 120 per minute 120 to 160 per minute 80 to 130 per minute नॉर्मल रेंज होगी जो pulse rate की वो होगी 80-130 per minute based upon बच्चे की age पर भी depend करता है यदि newborn baby है जो की 0-3 month है तो pulse rate होगी 100-150 जैसे जैसे age बढ़ती जाती है pulse rate वैसे वैसे घटती जाएगी इंफेंसिव है 90-120 जब इंफेंट भी 3-6 महीने का और इंफेंट जब 6-12 महीने का होगा तो 100-160 चिल्डरन एक से 10 साल का है तो 70-130 जब बच्चा 10 साल और उससे ज्यादा का हो जाए है pulse rate को next one is the the most significant sign of respiratory distress in preterm babies preterm baby में respiratory distress के क्या sign है barrel chest nasal flaring bradycardia grunting and chest and drawing to grunting and chest and drawing तो देखने को मिलता है निमोनिया में इसमें निमोनिया में barrel chest देखने को मिलेगा M5 सीमा में जो COPD वाले person होगा M5 सीमा होगा उन में फिर बस्ता है bradycardia इसमें pulse rate 60 से कम चल लिए लेकिन preterm baby में 130 से कम जाएगी तब consider किया जाएगा फिर यहां पर जो preterm baby में respiratory distress का जो most common में चाएब नेजल फ्लेरींग क्या है नेजल फ्लेरींग टेकर्टि इस नेक्स्ट वन इस नोर्वाग वायरस तो यह जनरली जो नोर्वाग वायरस एग इसके थो लोगों क्या होगा डायरीय वोमिटिंग और नोरो वायरस के थो होगा इसके थो नोरो वायरस के थो होगा इसका जो साइंटिफिक नाम है नोर्वाग वायरस का क्या है नोरो वायरस जो की आपको यह तो गंदा खाना पीना खाने के कारण होगा और इसके कारण वोमिटिंग और आपको होगी डायरीय होगा लेकिन जो इबोला वायरस है फ्रूट सेट चमगादण के त्रों होगा मैं लिए आपकी लिवर सेल्स एंडोथीलियल सेल्स और फेगोसाइट सेल को अफेक्ट करेगा इबोला इंडिया में जितनी भी डिसीज होती है आपने देखा होगा कि यह जो भी फर्स्ट केस निकलता है कभी-कभी बहुत सारी डिसीज कचा है आप निपाह का लेलो इबोला का लेलो कोरोना का लेलो सभी केस आपको केरला से होते हुए आपकी कंट्री में एंट्री करते हैं इसलिए होता है क्योंकि बहुत सारे लोग है जो दूतरे अलग-अलग कंट्री से आते हैं जरूरी नहीं जो डिसीज हमारे इंडिया में ज पूछिए जरूरी नहीं आपको नेक्स्ट टाइम ऑप्शन में इबोला वाइरस हो इबोला की जगह आपको या तो यहां पर आपको जो वाइड फ्लू के थ्रोट डिसीज हो रही है हो आ सकता है कुछ भी ऐसी डिसीज जो की रोडेंट्स के थ्रोग होती है प्लेग हो गया आपको तो यहां पर आपका उंसर क्या होगा वाइरस नेक्स्ट वन है आप पर तो यहां पर यहां पर कौन सी हिस्ट्री आप कलेक्ट करेंगे लेक ओफ इंट्रेस्ट इन फूड अ फीवर डेट स्टार्ट टू डेज एगो वॉमिटिंग फॉर टू डेज रिसेंट एपिसोड ऑफ फैरेंजाइटिस रूमेटिक फीवर होता किसके कारण है यह होता है जनली बीटर स्ट्रेप्टो कोकस नाम के बैक्टिरिया के कारण अब यदि बार बार आपको रिकरेंट तो आपके लिए डॉक्तर क्या कहेंगे आपसे पूचा जाता है फिर आप पे टेस्ट किये जाएगे तो उसके बेस पर आपको रिमेटिक फीवर डाइग्नोस किया जाएगा बीटा स्ट्रेप्टो कोकल भैक्टिरिया क्या है इसके ये causative agent बार बार रहती आपको recurrent recent में फेरंजाइटिस हुआ है उसकी history यहां पर आपकी collect की जाएगी according to johns के exam में आता है rheumatic fever के लिए दो criteria यूज किये जाते हैं rheumatic heart disease के लिए actual में तो यहां पर एक होता है major criteria दूसरा होता है minor is जिसके फ्रों जोन्स के according जोन्स के according exam में question आता है तो दो तरीके criteria अपनाए जाते हैं जोन्स कैफ पाल एदी फुल नाम पूंचें तो जोन्स कैफ पाल एक होता है major criteria major criteria में आपका आता है joint involvement looks like a heart मतला myocarditis क्या है myocarditis nodules रहेंगे तो सबकुटेनियस हो सकते है इर्थमा मार्जिलेटम हो सकता हो सिदेनम कोरिया यह क्या है major criteria फिर आता है minor minor में आपका CRP बढ़ेगा arthralgia होगा fever होगा ESR level बढ़ेगा PR interval बढ़ेगा leucocytosis होगी अब यहां पर दोनों इनोने criteria बताएं लेकिन इसको diagnose कैसे किया जाएगा यहां पर पहले तो throat culture लिया जाता है क्योंकि pharyngitis को test करने में आपका throat culture लिया जाएगा anti streptolyalin otitis यहां पर क्या होगा elevate होगा अब यहां पर plus आपके two major criteria मतलब जो यहां पर johns के according major criteria पांच दिये हुए इनमे से या तो दो major criteria हो या फिर एक major criteria और दूसरे में दो minor criteria हो तब confirm किया जाता है कि person chromatic heart disease हुई है clear है यहां पर क्या johns के according criteria है एक्जाम में आपको आता है major और minor criteria next one the drug used for induction of labor is तो कौन सी drug है लेवर को इंड्यूस करने में यूस की जाती है methylgene, argometrine, oxytocin या फिर progesterone जो medicine labor को induce करने में यूस की जाती है वो क्या है oxytocin क्या है oxytocin यह बराबर सही तरीके सी uterine contraction लाएगी contraction लाएगे सरवाई के dilatation होगा तब जाके वे भी बाहर आएगा तो यहाँ पर oxytocin को PPH कंट्रोल करने में भी यूस किया जाता है और यहाँ पर जो option दिये हुए है आपको यह भी आपको exam में आते हैं methargin, argometrine लेकिन drug of choice for induction या फिर drug of choice to control the PPH तो एक ही drug है oxytocin और pitocin, pitocin form में generally आपको market में available होती है next one is a process of providing or obtaining the food necessary for growth and health is तो यहसी process जिसमें food आपको provide करवाया जाएगा जिससे आपकी growth और health है जो सही रहे जरूरी है और आपको nourishment, natural science या फिर nutrition तो यहसी process जिसमें आपकी growth और health के लिए खाना जरूरी है वो कौनसी process है तो यह आपका nutrition, क्या है? nutrition next one is how many chambers are there in the heart of fish? यहाँ पर मचली के इरदय में कितने chamber होते हैं? राजिस्तान के exam में भी आया था आपको जिनको याद हो मचली के इरदय में कितने chamber होते हैं? human heart में तो चार होते हैं अब फिस में कितने होंगे? दो, पांच, तीन, चार तो फिस में दो चैंबर होते हैं, only atrium और ventricle यह देखिए atrium और ventricle होते हैं बाकी का काम इनमें gills और जो systematic capillaries हैं वो कर देते हैं यदि फिस के heart में पूछे, दो चैंबर होते हैं ventricle जो की blood out of the heart जो heart से blood को बाहर निकालेगा और atrium receive करेगा next one है आपर, expected date of delivery is calculated by using तो EDD कैसे calculate की जाती है जोन्स formula से, नेगल्स formula से, वोट्स formula से की रोबर्ट formula से तो आपने चारो formula पढ़े हैं nursing में, मैं ली आपने जोन्सन formula पढ़ा है और नेगल्स पढ़ा है तो कौन से formula से, यह जो EDD calculate की जाती है तो वो है आपर आपका नेगल्स formula क्या है, नेगल्स formula और जो जोन्सन's formula है, जो की fetal weight को यह वर्टेक्स प्रेजेंटेशन में fetus है, uterus में ही तो वहाँ पर कितना weight है उस fetus का आप sonography करवाते हैं तो आपने देखा होगा कि आपकी sonography में लिख दिया जाता है कि बच्चा 2.5 kg का है 500 g ग्राम का है या फिर बच्चे का बजन 2 kg से ज़्यादा है तो यह check किया जाएगा तो यह पता किया जाता है क्योंकि आपके uterus में या फिर डारेक्ट आपके जो गरवासा है उसमें आपके डारेक्ट कोई भी मसीन सेट करके तो पता नहीं किया जागा कि बच्चे का बजन तो इसमें अपनाया जाता है क्या जोंस कॉर्मूल और इसकेreck को इंदल वेट है जो ग्राम में नेखाल के लाया जाता है ने मेखक फार्मूल यह नैंगर करने के लिए बैस यह फोर्मूला ओड़ू ज्यम्ट करने के लिए next one is the legal definition of death that facilitates organ donation pertains to the suggestion of to death है जो legal definition क्या है death की मरने की legal definition क्या है क्या stop होगा suggest होगा बंध होगा जब हम consider करेंगे कि person legally मर चुका है pulse function of the brain in its entirety respiration circulatory and respiratory functions किसके प्रोव आप बताएंगे कि person की है जो death हो चुकी है legally तो यहां पर जब भी आपको पूंचा जाता है तब आता है brain क्या है जब आपका दिमाग काम करना बंद कर जाए पूरे तरीके से suggest हो जाए से suggest का मतलब stop होना तब क्या किया जाएगा person को legally death consider किया जाएगा इसकी stage आती है एक्जाम में आपको जो body के breath होने के बाद rigor mortis stiffness इस सब stage आती है आपको तो आपको एक बार अपने points से clear रखना है एक्जाम में आपको आते हैं कि body कभ डीकंपोजेट होना स्टार्ट होती है कभ राइगर mortis होगा कितने time के बाद body ठंडी पढ़ने लगती है कितना room temperature पर body continuous क्या हो डीकंपोजेट होना स्टार्ट हो जाती है तो वैसे ही यहाँ पर legal death के लिए यदि आप क्योंकि यदि आपके जो respiratory functions है उसमें कुछ stop is देखने को मिलती है तो person को ventilator पर रख दिया जाता है लेकिन brain के लिए ऐसा कुछ भी नहीं किया जाता है next one is sperm are produced by the process of sperm का production किस process के थो होगा ovulation के oogenesis के spermatogenesis की और gestational के किस process के थो sperm का production होगा ovulation में egg release होगा oogenesis में क्या होगा जो ova है उसका formation होगा spermatogenesis में sperm का formation होगा gestational का मतलब है pregnancy stage next and most important question which of the following analgesic drug next anti-inflammatory action यहाँ पर यह देखिए कौन सी analgesic drug NSAID medicine हमने पढ़ी है यहाँ पर उनने से ऐसी कौन सी analgesic drug है जिसके पास anti-inflammatory action नहीं है मतलब वो as an anti-inflammatory के तोर पर काम नहीं करेगी only analgesics और anti-paratic के तोर पर ही काम करेगी लेकिने एंटी इंटी इंफ्लामेट्री रिएक तोर यहाँ पर पर यहाँ पर प्रासिटामाल कौन सी medicine है जिसके पास anti-inflammatory action नहीं है लेकिन वो एक analgesic हैं तो वो होई आपकी हम पर Paracetamol Acetaminofen और Paracetamol दोनों सेम है और यह क्या है? NL जैसे की तरह काम करेंगी Anti-Piratic की तरह काम करेंगी लेकिन यह Anti-Inflammatory Reaction का काम नहीं करेंगी क्या है? Anti-Inflammatory Reaction की तरह काम नहीं करेंगी Paracetamol यदि आपको Paracetamol की जगह ए आप उसको भी मार कर सकते हैं क्योंकि यह दोनों सेमी मेडिसिप है Clear है? Next one is the The most common hospital acquired infection is Most common hospital acquired infection कौन सा है? Bladder, Kidney, Respiratory of a Digestive System Most common hospital acquired infection है आपर क्या Respiratory Infection परसन को generally hospital acquired infection और नौजो कॉमिल इन्फेक्शन कब होता है? हॉस्पिटल में आने के 48 घंटे के बाद कब हॉस्पिटल में आने के 48 घंटे के बाद उस सबसे पहले परसन को pneumonia develop होता है आपको यदि हॉस्पिटल में रुकेंगे 48 घंटे उसके बाद आपको cold cup सर्दी इस तरीके से सबसे पहले होगा देन आपर कुछ और problem होगी वैसे ही यहाँ पर भी है जो सबसे पहले system affect होगा वो क्या होगा आपको respiratory system next one normal pregnancy period in human being is human being में normal pregnancy period कितना होता है 250 दिन, 270 दिन, 280 दिन या फिर 300 दिन कितना time period pregnancy में normal होगा तो यह होता है कितना 280 दिन 280 days next one and most important question है आपके लिए sign of placental separation are the following except तो सभी sign है placental expulsion के sorry placental separate होने के detach होने के किसी एक को छोड़कर rise of temperature blending of amulical corded bulba severing यह फर gust of blood सब कुछ देखने को मिलेगा लेकिन जो body का temperature है नहीं बड़ेगा three classical signs होते हैं placental separation a new initiative for child health screening and early intervention for birth defects, disease, deficiency and developmental delay अब देखिए आप आप कॉस्चनरी ध्यान से देखते हैं यह भी कॉस्चन एक्जाम में आया हुआ था I think महराश्च्रा CHO में एक कॉस्चन आया है वहाँ पर direct नहीं पूँचा था उसमें भी इसी तरीके से पूँचा गया था कि एक initiative लिया गया है जिसमें बच्चों की screening और early intervention किया जागा birth से लेके कि सेज तक पूँचा गया था लेकिन यहाँ पर मताया गया है कि जन्म के टाइम पर यहाँ पर जन्म से लेके जो भी defect है deficiency and developmental delay है और disease and 4Ds है यहाँ पर इसमें एड किये गए जन्म से लेके 18 साल तक कि एज ग्रूप के बच्चों में birth to 18 years तक में तो यह कुल सा program है यहाँ पर एक है नवजात सिसू सुरक्षा कारिक्रम क्या है नवजात सिसू सुरक्षा कारिक्रम फिर हैं यहाँ पर दूसरा RBS के राष्टरी बाल स्वास्ते कारिक्रम फिर जन्री सिसू सुरक्षा कारिक्रम जन्री सुरक्षा यूजना लास्ट में है जो विचारों में से आपका अंसर क्या होगा तो यहाँ पर स्क्रीनिंग है और इंट्रवेंशन है बर्ग से लेके 18 साल तक ही एज ग्रूप में तो यह RBS के प्रोग्राम पंसा राष्टरी बाल स्वास्त कारिक्रम next one is the biomedical based management and handling rules came into force in India on biomedical based management को किस शरीके से handle करना इसके लिए एक rule लाया गया था इंडिया में तो एक कब आया था 28 July 1998 में 28 June 1998 एटाइस जून 1998 एटाइस जून 1999 एपर 28 June 1999 में तो BMW management और handling के तहट एक rule लाया गया था उसके according एक अब in act हुआ था ते हुआ था इंडियम 28 जुलाई 1998 से 28 जुलाई 1998 से इसको start किया गया था MTP Act आएगा आपको Biomedical Risk Management Act आएगा National Health Policies आ सकती है आपको या फिर PASCO Act आ सकता है जुविनाईल एक्ट आ सकता है या हमने नर्सिंग में आपके जुविनाईल पास को इस अभी एक्ट कप पड़े हैं थाइडियर और सेकंडियर में आपने पूरे एक्ट बगेरा पड़े हैं लेकिन आपको एक बार रिवाइज कर लेना है नेक्स्ट बन इस Sudden Attack of Sivering Accompanied by Rapid Rise of Body Temperature is known as Sudden Attack of Sivering अचानक से आपको ठंडी लगती है जिसमें आपकी Body का Temperature बहुत हाई जाता है तो यह क्या है? क्राइसे से राइगर है लाइसे से की Heat Exhaustion है तो Sudden Attack of Sivering जो आपको कपकपी लगती है वो अचानक से आपको continue पॉस्ट से 10 मिनिट तक continue रहती है और आपका Body Temperature एक Peak Level पर पहुंच जाता है वो कहलाता है राइगर यह चीज मैंने अपने बेटे में होते हुए कई बार देख हो जाते हैं लेकिन राइगर का जो अटेक होता है 5-5-10-10 मिनिट तर कंटीनियस चलता है जिसमें परसन को और एक क्यों होता है क्योंकि आपकी जो मसल से उतनी Heat आपकी Body का जो Temperature इतना ज्यादा बन रहा है उसको Handle नहीं कर पा रही है तब आपको क्या आता है राइगर सट है काना स्टार्ट हो जाता और इसमें आपकी Body का Temperature बहुत पास्ट तरीके से पीक लेवल पर पहुंच जाता है जब Body का Temperature एक सो तीन या फिर 104 डिग्री फैरनीट पर होता है तब राइगर सटेक आते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा सिवरेंग होगी चाहिए आप कितना भ भी किसी को भी राइगर्स आते हैं तो आपको Windows ओपन करनी है और जो लूक वाटर है उससे सपंजिंग करना है लेकिन जब राइगर अटेक आ रहा हो उस टाइम पर कभी भी सपंजिंग आप ना करें अधर्वाइस परसन को और ज्यादा राइगर्स आएंगे वैसे केस में आप परसन को वार्म लिक्विड फ्लूड है जो दे सकते हैं नेक्स्ट वन इस टोटल नंबर ओव बिटामिन ए डोज गिवन तो बेवी अप्टो थी एर और फेज ये भी कई वार एक्जाम में कोश्टन आता है कि बिटामिन एके टोटल कितने डोज दिये जाते हैं तो त यह जाएंगे नेक्स्ट वन इस विच इस वैक्सी वैक्सीन नहीं देंगे रुवैला हैपिटाइडिस भी बीसी जी या फिर डीपीटी तो यदी मां को एचाइबी पॉजिटिव है और जो बच्चा हुआ है तो उसमें भी चांस हो सकते हैं तो ऐसे बेवी में आप बीसी जी वैक्सीन नहीं देंगे क्योंकि जो बीसी जी वैक्सीन अंदेते किस से बचाने के लिए टीवी से बचाने के लिए इनके इस बच्चे को क्या है एचाइबी पॉजिटिव मास से जो बच्चा हुआ है इनके बच्चे को भी एट से एचाइबी होता है जो बीसी जी वैक्सीन के जो आपने दिया तो प्रवेंट करने के लिए लेकिन जो इनके इनक्टिवेटेट जो भी यहां पर कंटेंट यूज किया गया है वो भी भी को दुखसरा बीसी जी लेकिन फर्स्ट ली बीसी जी को कर्सिडर किया जाता है कि अधि मां है चाइबी पॉजिटिव है वो बच्चा हुआ है तो इसको बीसी जी नहीं दी जाएगी next is coronary artery disease with relieved by rest and nitroglycerine तो एक coronary artery disease है इन वैसे जो की rest करने से वो nitroglycerine देने से ठीक हो जाएगा मतलब थोड़ा relief मिलेगा ठीक तो नहीं होगा relief मिलेगा आराम मिलेगा तो कौन सी है myocardial infarction, angina, arrhythmia या फिर heart block तो ऐसी coronary artery disease जिसमें आपने थोड़ा rest किया और sublingual nitroglycerine आपको दे दी तो है angina क्या है angina attack और chest pain जिसमें आपको sublingual nitroglycerine दिया जाएगा अंडर अटंग और थोड़ा rest करने से आपको आराम मिलेगा next one is who is the father of psychoanalysis psychoanalysis के father कौन है इवान पाबलो, विलियम हुने, सिग्मंट प्रूड या फिर विलियम्स जैंस तो यहाँ पर जो psychoanalysis के father है वो है सिग्मंट प्रूड कौन है? सिग्मंट प्रूड next one cerebrospinal fluid is secreted by हमने hydrocephalus बहुत अच्छे से point पड़ा है CSF का CSF fluid कहां से secret होता है? spinal cord से cerebellum, coroid plexus या पर cerebrum तो cerebrospinal fluid secret होता है कहां से? coroid plexus से secret होता है जब यदि यही ज़्यादा हो जाए तब person को क्या develop होता है? spinal fluid का level ज़्यादा हो जाए that means coroid plexus ने बहुत ज़्यादा secretion किया और accumulation हो गया आपकी body में proper flow नहीं हो पाया तब होता है hydrocephalus बड़े सिरवाला आपने बच्चा देखा है वही next one is myopia is corrected by using तो myopia में किसके throw treat किया जाएगा? cylindrical lens से, vio focal lens, convex lens या पर concave lens से तो myopia correct किया जाता है किसे concave lens से, किसे myopia के लिए concave lens से यूज किया जाता है convex जो farsighted नहीं से उसके लिए use किया जाएगा hypermetropia के लिए next and most important question a term baby which have hypoglycemia blood glucose level will be यदी बच्चा hypoglycemic है, term baby है 37 week के बाद प्रदा हुआ है उसका blood glucose level कितना होगा यदी उसको hypoglycemia हुआ है तो less than 20 mg per deal, less than 70 mg per deal, less than 30 mg per deal या फिर less than 50 mg per deal, यदी बच्चा atom baby है और hypoglycemic है उसका blood glucose level होगा less than 50 mg per deal, कितना? less than 50 mg per deal, जनरल ही होता तो है 40 mg per deal से भी कम लेकिन यदी यहाँ पर first day of life की बात करें तो 40-60 mg per deal होगा, लेकिन दूसरे दिल 50-90 mg per deal, यदी यहाँ पर direct term baby के लिए पूंचा तो 50 mg per deal से भी कम होगा, यदी बच्चा कैसा होगा? हाइपोग्लाइसे में होगा तो, यह देखिए आपर, आप चाहें तो इसका एक जो नोट दाउन कर सकते हैं कि full time, full time infant है, जिसका जो 72 गंटे से भी जादा होगा, उसके born हुए, उसका यदी हाइपोग्लाइसे में कैटेगरी पूंच है, less than 60 mg per deal होगा, लेकिन full time neonate, जिसको 72 गंटे, 0 से 70 गंटे हुए हैं, तो 40 mg per deal से कम, और जिसको 0 to 42 गंटे हुए हैं, लेकिन बच्चा pre-term है, बच्चा pre-term neonate है, तब less than 50 mg per deal, यहाँ पर कहा है कि term में भी हैं, बेबी term में मतलब 37 week के बाद हुआ है, लेकिन हाइपोग्लाइसेमिक है, तो इसका glucose level कितना होगा, 50 mg per deal से भी कम, नेक्स यहाँ पर, when performing the physical examination, what is the correct sequence or step of abdominal assessment, to abdominal assessment के लिए, जो correct sequence है, वो क्या होगा, तो जो correct sequence होता है, वो होता है, आपका inspection, auscultation, percussion and palpation, यहाँ पर मैंने आपको option इस लिए नहीं होता है, ता क्या होता है, तो जो correct sequence होता है, वो होता है, आ कि आप confused नहीं हो, percussion, sorry, palpation और percussion, inspection और auscultation के बात किये जाते हैं, तो यहाँ पर inspection पहले होगा, फिर auscultation होगा, percussion होगा, और palpation होगा, तो कौन सा टेस्ट है, जिसमें person को क्या किया जाएगा, सीधा स्ट्रेट खड़ा किया जाएगा, दौनों पहर साथ में जोड़के, आँखें, open, बटे, सीधा स्ट्रेट खड़ा करने के बाद आप कहेंगे, कि यहां के बंद कीजियों, खड़े होईए, तो क्या करेगा, गिर जाएगा, तो कौन सा टेस्ट है, चौबस्टिक साइन, रुजिन्सकी, रॉमबर्ग या फिर हैस्टेस्ट, रुजिन्सकी चौबस्टिक किया जाएगा, यहां पर किसके लिए किया जाएगा, रॉमबर्ग टेस्ट, तो रॉमबर्ग के टेस्ट भी कह सकते हैं, जिसमें परसन के बॉड़ी वैलेंस को चेक करने के लिए किया जाएगा, जनरली जो पी के ड्राइब करते हैं, उनमें भी यह टेस्ट किया जाता है, ड्रिंक करके तो यहां पर आपके जूते उतरवाये जाएंगे आपको सीधा दौनों हाथ नीचे आखे आइस आपकी क्लोस करवाई जाएंगी फिर यहां पर आपको सीधा खड़े होने के लिए कहा जाएगा डॉक्टर आपको थोड़ा सा भी विल्कों लाइटली कुस्ट कर है क्या है है स्टन को है स्टै से किया जाता है जिसंको हम क्या कहेंगे रंपल टेस्ट जो की यूज किया जाएगा कैपिलरी फ्रेजिलिटी को चेक करने के लिए किसके लिए कैपिलरी फ्रेजिविल्टी को चेक करने के लिए इसकों टॉर्निक्यों टेस्ट भी कह सकते हैं और यह चेक किया जाएगा आपके ब्लड प्रेशर के लिए कि आपकी जो फोराम पर जो आप कफ लगाते हैं बीपी चेक करने के लिए उसना में पर तो यह हैस टेस्ट इसको टॉर्निकूट टेस्ट भी कह सकते हैं यह भी सेंसरी सिस्टम को यूज़ करने के लिए किया जाएगा नेक्स्ट कॉस्टन है आप आई होप आपको रॉंबर्ग टेस्ट या फिर हम इसको बॉड़ी बैलेंस टेस्ट कहेंगे जनरली आपके बॉडी का बैलेंस आप बना पाते हैं नहीं उसको चेक करने के लिए टेस्ट किया जाएगा नेक्स्ट वन इस आपर तीन साल का बच्चह है इमर्जेंसी डिपार्टमेंट बिलाया गया है गिरा है तो उसके आप में फ्रेक्शर है यहाँ पर आप कौन सा असिस्ट करेंगे comprehensive problem focused ongoing या पर identification of clients strength बच्चत 3 साल का है यहाँ पर आप उसकी strength का अंदाज़ा नहीं लगाएंगे ना ही comprehensive assessment करेंगे यहाँ पर आप सबसे पहले क्या problem उस सीच पर focus करेंगे तो आपका assessment भी कौनजा होगा problem focused assessment कौनसा problem focused assessment एक question आपके लिए आप इसका answer comment box में देंगे question है when assessing body temperature on hospitalized patient the rectal route would be preferred by the nurse in which of the following patient तो यहाँ पर body temperature को check करने के लिए hospitalized किया गया है एक patient आप उस patient को आप rectal temperature temperature किस patient को rectal temperature check करेंगे 12-year-old adolescent with fever में 55-year-old lady with cardiovascular disease an unconscious 6-month-old infant after 30-year-old man with hemorrhoids तो यहाँ पर किस मरीज में आप rectal route से temperature check करेंगे यहाँ पर इस cancer आप लोग comment box में देना next class होगी इस में इसका अंसर आपको दिया जाएगा आपको आज की class अच्छी लगी और जो भी डाउंत है तो आप मुझे कमेंट करके आप वाट्साप पर message करके पूछ सकते हैं thank you for watching us bye bye take care have a good day